नमस्कार, मैं हूं नंदिनी, आप देख रहे हैं हमारे शो कल आजकल। आइए नजर डालते हैं मुख्य खबरों पर। केंद्रीय मंत्री रामदास अठवाले से मिले NCB zonal director Sameer Wankhede के पिता और पत्नी। वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप में आकाश कुमार क्वार्टर फाइनल में पहुंचे। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में डेवोन कॉनवे को भारत के खिलाफ ओपनिंग करनी चाहिए, पिता डेंटन का कहना है। कांग्रेस ने iron lady of India Indira Gandhi की पुण्यतिथि पर उन्हें श्रद्धांजलि दी। पंजाब के मुख्यमंत्री ने श्रीदेवी तालाब में लंगर पर जीएसटी माफ किया। किसी देश के समर्थन में नारेबाजी बर्दाश्त नहीं होगी, सीएम योगी आदित्यनाथ ने कहा। राम के नाम पर सत्ता प्राप्ति का माध्यम नहीं है, राम का विरोध करने वालों को जनता ने जीरो बना दिया है, सीएम योगी आदित्यनाथ ने कहा। यूपी चुनाव के लिए आरएलडी ने जारी किया संकल्प पत्र, युवाओं को एक करोड़ नौकरियों का वादा किया। केरल में सोमवार से फिर से खुलेंगे स्कूल, सीएम का कहना है कि दिशा निर्देशों की सख्ती का पालन करने की जरूरत है। बेरोजगारी, महंगाई को लेकर यूपी सरकार से नाराज लोग आगामी विधानसभा चुनाव में भाजपा को बाहर करेंगे, बेगल ने कहा। रोम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्पेन के प्रधानमंत्री पेड्रो से मुलाकात की। यूपी में खाद की कोई कमी नहीं है, धर्मेंद्र प्रधान यूनियन मिनिस्टर ने कहा। हमारी पार्टी नेता धार्मिकता राष्ट्र निर्माण के लिए खड़े हैं, महिला कांग्रेस प्रमुख का दावा है। गोरखपुर से बीजेपी पर प्रियंका गांधी का वार, सात साल से गंवा दी सत्तर साल की मेहनत। प्रतिज्ञा रैली में बोली प्रियंका गांधी, जहां संघर्ष है वहां मुंह फेर लेती है सरकार। देश में कोरोना के 12,830 नए केस, वहीं पिछले 24 घंटे में 446 लोगों ने गंवाई जान। कोविड वैक्सीन बूस्टर खुराक सभी के लिए नहीं, विशेषज्ञों ने कहा। तालिबान के सर्वोच्च नेता अखुंदज़ादा अफगानिस्तान में पहली बार सार्वजनिक रूप से पेश हुए। जम्मू कश्मीर के रजौरी में शहीद हुए दो सैनिकों के लिए पुष्पांजलि समारोह आयोजित किया। दिल्ली के इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का परिचालन 18 महीने बाद कल टर्मिनल एक से शुरू हुआ। दिल्ली में कल फिर बढ़े ईंधन के दाम, पेट्रोल की कीमतों में एक सौ नौ रुपए की प्रति लीटर के पार पाया। आतंकी साजिश से जुड़े मामले में एनआईए का एक्शन, जम्मू कश्मीर में दो और लोग हुए गिरफ्तार। किसानों को कुचले जाने के खिलाफ डटे रहे हैं, प्रेरणा देते हैं सरदार पटेल का संघर्ष, प्रियंका गांधी ने कहा। एमओएस राजकुमार रंजन सिंह ने नालंदा विश्वविद्यालय में अकादमिक विशिष्टता की सराहना की। गोरखपुर में बीजेपी पर बरसी प्रियंका गांधी, बोली कहीं भी बीजेपी का विकास नहीं दिखता है। ऑस्ट्रेलिया ने टीकाकरण जनता के लिए अंतर्राष्ट्रीय सीमा को फिर से खोलने की तैयारी की। ताइवान के खिलाफ आक्रामक अभियानों के लिए युद्ध के खेल के अनुकरण करने के लिए एआई तकनीकों का उपयोग कर रही है चीन, रिपोर्ट में आया सामने।
बिना उचित जांच के आपराधिक कानून को लागू नहीं किया जाना चाहिए, सुप्रीम कोर्ट ने कहा। ईकेआई एनर्जी ने एच वन फाइनेंशियल ईयर 2022 के राजस्व की सूचना दी, बताया छह करोड़ राजस्व। मुर्शिदाबाद में टीएमसी नेता टैगोर की हत्या, इलाके में स्थिति तनावपूर्ण। दिवाली मुहूर्त ट्रेडिंग के लिए रिलायंस सिक्योरिटीज ने 10 शेयरों पर लगाया दांव। दिल्ली के वायु गुणवत्ता लगातार पांचवें दिन खराब रही। जायडस कैडिला ने कोविड वैक्सीन की कीमत दो सौ पैंसठ प्रति खुराक कम करने के लिए सहमति दी। अंतिम निर्णय जल्द, सूत्र ने बताया। देहरादून हादसे में मरने वालों की संख्या तेरह हुई, अब तक दो लोगों को बचाया गया। अखिल भारतीय न्यायिक सेवा के लिए राज्यों के साथ आम सहमति बनाने के लिए केंद्र नए सिरे से प्रयास कर सकता है। बियॉन्ड लाइफ क्लब ने अमिताभ बच्चन के एनएफटी संग्रह के लॉन्च की घोषणा की। आईपीएल 2022 नीलामी की शुरुआत में पूल से तीन खिलाड़ियों को चुनने के लिए लखनऊ अहमदाबाद के पास 33 करोड़ का बजट है। दिल्ली में पूर्व पीएम डॉक्टर मनमोहन सिंह एम्स से डिस्चार्ज, महीने की शुरुआत में हुए थे भर्ती। अक्टूबर में 1800 से अधिक अवैध प्रवासी साइप्रस पहुंचे, जिनमें से अधिकांश ग्रीन लाइन के माध्यम से हैं। नौ सबसे मूल्यवान शेयरों का मार्केट कैप 2.48 लाख करोड़ रुपए से अधिक गिर गया। दो सप्ताह तक चलने वाली सीओपी 26 जलवायु बैठक औपचारिक रूप से ग्लासगो में शुरू हुई। केरल में लोग एक नवंबर को केरल पिरवी के रूप में मनाते हैं। आइए अब जानते हैं कि इतिहास में आज के दिन क्या हुआ था। सन 1956 में दिल्ली भारत का केंद्र शासित प्रदेश बना रहा। 1956 में भारत में केरल राज्य का गठन हुआ। देश का दूसरा सबसे बड़ा राज्य मध्य प्रदेश 1 नवंबर को 1956 को मध्य प्रदेश और विंध्य प्रदेश को और भोपाल राज्य को मिलाकर बनाया गया था। 1956 में ही भारतीय राज्य पंजाब, पटियाला और अधिकांश पूर्वी पंजाब संघ पंजाब के रूप में विलीन हो गए थे और उन्नीस में कुरुनाडु को भीतर सभी क्षेत्रों को प्रतिनिधित्व करने वाले मैसूर का नाम बदलकर कर्नाटक कर दिया गया था। आज के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की बाकी जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहें और हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।